नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? आपका बहुत बहुत स्वागत है आप ही के अपने यूट्यूब चैनल पे stock market today by Vipul Kaushik. इस चैनल पे हम डेली डिस्कस करने की कोशिश करते हैं कि बाजार आज कैसा और कल कैसा हो सकता है। दोस्तों, कल मुंबई क्लास थी तीस और इकतीस अक्टूबर को। मैंने आपको कहा था दो दिन का सेशन हम करने वाले हैं। बहुत ही बढ़िया क्लास है, जितने भी लोग आए बहुत कुछ सीखे गए होंगे। बॉटम पे शेयर्स को कैसे सीखना है वो सीखा होगा। और अब बारी है आने वाली क्लासेस में कोलकाता वालों की, पुणे वालों की और बेंगलोर वालों की। कोलकाता क्लास हमारी तेरह और चौदह नवंबर को है। उसके बाद बेंगलोर क्लास होने वाली है बीस और इक्कीस नवंबर को, और उसके बाद पूना क्लास होगी हमारी सत्ताईस और अट्ठाईस नवंबर को। तो बुकिंग ऑन है, अगर आप बुकिंग कराना चाहते हैं, आप सीखना चाहते हैं कि मैं कैसे एनालिसिस करता हूँ, स्टॉक्स कैसे फाइंड आउट किए जाएं, स्टॉक्स के बॉटम कैसे ढूंढे जाएं। दोस्तों, स्टॉक्स के बॉटम ढूंढना मुश्किल नहीं है। आपने हाल फिलहाल में देखा होगा, मैंने आपको टाटा पावर का वीडियो चार हफ्ते पहले दिया था। टाटा पावर का वीडियो सिर्फ चार हफ्ते पहले, वहीं से एक सौ साठ रुपये से बॉटम बना था, वहीं से वो स्टॉक ढाई सौ रुपये चला गया। उससे पहले मैंने आपको इंडिया बुल हाउसिंग फाइनेंस का दो सौ बीस रुपये पे शेयर दिया था, वहां से वो दो सौ पचास रुपये तक गया। डीएलएफ मैंने आपको कहा डीएलएफ कहां से कहां चला गया। उससे पहले मैंने आपको स्टेट बैंक का शेयर बना के दिया था, इसी चैनल के ऊपर मैं इसी पे वीडियो दी थी, लिख के दिया था कि 40% के लिए आप रेडी हो जाइए। उस टाइम का शेयर का प्राइस था फोर हंड्रेड रुपीज़ के आसपास में और आज फाइव हंड्रेड को क्रॉस कर चुका है। ये बॉटम पे फाइंडिंग आसान है गाइज, आपको एक सही सेटअप होना चाहिए, आपके पास आपका trend trading calculator होना चाहिए, आपके पास ऑप्शन चेन की स्टडी होनी चाहिए। अगर आप ये सब कर सकते हैं, stock market आसान है। तो चलिए देखते हैं कि आज बाजार कैसा रहा। आज हम बात कर रहे हैं एक नवंबर की। एक नवंबर को मार्केट कैसे रही, दो नवंबर को कल मार्केट कैसी रह सकती है, nifty bank nifty में कैसे ट्रेड किया जाए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कीजिए ताकि हम रोज रोज मिल सकें वीडियो के माध्यम से या लाइव सेशंस के माध्यम से। nifty को देखिए दोस्तों, एक बड़ी जबरदस्त गिरावट चल रही थी अट्ठारह हजार पाँच सौ के ऊपर से जब बाजार गिरता आ रहा था लगातार। वो कल हमने लाइव सेशन में, जो हमारा ट्रेनिंग का लाइव सेशन था, बेसिकली मुंबई क्लास में हमने डिस्कस किया था कि बाजार में एक अच्छा खासा लॉन्ग बिल्डअप चालू हो गया है। nifty सत्रह हज़ार पाँच सौ से नीचे नहीं जाएगी, मेजर सपोर्ट है सत्रह हज़ार पाँच सौ का, सभी स्टूडेंट्स को बहुत क्लियरली कह दिया गया था। वहीं पे nifty क्लोजिंग सत्रह हज़ार सात सौ पंद्रह के आसपास थी। कोई भी इन कैंडल्स को देख के घबरा सकता था, वॉल्यूम्स को देख के घबरा सकता था कि हाँ बाजार तो अभी और गिरना बाकी है। जब वॉल्यूम बढ़ रहे हो, राइजिंग वॉल्यूम्स हो और बाजार गिर रहा हो, तो हमेशा से हमने ये सुना है कि वहां से बाजार से परे रहना चाहिए, बाजार में गिरावट और भी आ सकती है। कोई भी इस शॉर्ट कवरिंग की एक्सपेक्टेशंस नहीं कर रहा था। ऑप्शन चेन को देखने की अगर कोशिश की जाए, जो ऑप्शन चेन को देखना जानते हैं, बहुत ही क्लियर शॉर्ट कवरिंग का क्लियर कट केस है। ऑप्शन चेन बहुत ही साफ साफ कह रही है शॉर्ट कवरिंग हुई है जबरदस्त। ये हमने पहले ही एंटिसिपेट कर लिया था कि सत्रह हज़ार पाँच सौ से नीचे नहीं जाएगा। उस पर और भी दम देने के लिए हमारे पास, जैसे कल की क्लोजिंग अगर देखें सत्रह हज़ार सात सौ पंद्रह जो फ्राइडे की क्लोजिंग थी, उसको अगर पकड़ने की कोशिश करें तो मेरा बहुत ही क्लियर एस्टिमेट था कि सत्रह हज़ार छः सौ नब्बे, सेवनटीन थाउजेंड सिक्स नाइन्टी से नीचे अगर nifty जाएगी तो हम वीक होंगे। उसके बावजूद भी सत्रह हज़ार पाँच सौ का मेजर सपोर्ट है। यस, जो ऑप्शन चेन कहती है, जो चार्ट के सपोर्ट्स कहते हैं, वो सब चीज़ें मैंने अपने कैलकुलेटर में डाल के रखी है। ये कैलकुलेटर आप परचेज भी कर सकते हैं, जिसकी फीस है सत्रह हज़ार सात सौ रुपये, एक साल का एक्सेस आपको मिलता है पूरा। या फिर अगर आप सीखना भी चाहते हैं तो ये कैलकुलेटर आपको फ्री मिलेगा, मेरी अपनी ऑब्जर्वेशन फ्री मिलेगी, उसकी फीस सिर्फ चौबीस हज़ार रुपये। आपको सीखना है, दोनों चीज़ें फ्री लेनी है तो क्लास में आइए, नहीं तो आप इसको वैसे भी ले सकते हैं, आपकी मर्जी है, चॉइस इज योर्स। दोनों ऑप्शन आपके सामने अवेलेबल हैं। अब यहाँ पे सत्रह हज़ार छह सौ नब्बे के ऊपर में हम बहुत क्लियर थे कि हमारा टारगेट अट्ठारह हज़ार के लिए हम nifty के ऊपर जा रहे हैं। और आज कमाल हो गया गाइस, आज nifty ने अट्ठारह हज़ार सैंतीस का, यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे, यहाँ पे जहाँ मेरा माउस है, कर्सर है, एटीन थाउजेंड थर्टी सेवन के आसपास का आज का हाई है, एटीन थाउजेंड थर्टी सेवन का पूरा कंप्लीट टारगेट हुआ। एटीन थाउजेंड नाइन्टी का हमारा टारगेट था, दस बीस पॉइंट छोड़ दीजिए, उतना डिवीजन हम लोगों को लेना ही पड़ेगा। बट इतनी बड़ी चाल तीन सौ पॉइंट की nifty में चाल कैसे आ गई, कैसे बाजार क्यों नहीं गिरा, ये कन्विक्शन के लिए आपको सीखना पड़ेगा। अभी आप खाली आम खाइए, गुठली आम मत गिनिए, और ये आम के पेड़ को कैसे उगाया जाता है ये सीखना है तो आपको क्लास में आना ही होगा। बट अभी सिर्फ लेवल्स एंजॉय कीजिए, मजे कीजिए। यहाँ पे अब क्या सिचुएशन समझ में आती है, आज की क्लोजिंग को देखें कि आज की क्लोजिंग क्या कहती है। आज की क्लोजिंग है अट्ठारह हज़ार सैंतीस की। तो अब आपका रोल ऑफ एक्शन क्या होना चाहिए, अब nifty में हम कैसे काम करें, वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। गाइस, अब लेटेस्ट अपडेट के लिए आप मेरे टेलीग्राम के साथ जुड़ सकते हैं। Telegram Channel का लिंक मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आप Social Media Handles में मुझे फॉलो कर सकते हैं, यूट्यूब पे बने रहिए, यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें मिल ही जाएंगी। अब मेरा लेवल क्या है, बहुत ही क्लियर है। अब सत्रह हज़ार नौ सौ छप्पन, सेवनटीन थाउजेंड नाइन फिफ्टी सिक्स मेरा स्विंग स्टॉप लॉस रहेगा। अगर इसके नीचे nifty चलती है तो यहाँ से मुझे थोड़ी सी वीकनेस देखने को मिलेगी। यहाँ फिर मुझे एक रिवर्सल पॉइंट वापस सत्रह हज़ार छः सौ नब्बे के आसपास में ही मिलेगा। But there are fair chances कि nifty होल्ड करती दिखाई दे रही है सत्रह हज़ार नौ सौ छप्पन के आसपास में। You never know रात में क्या हो जाए, क्या मार्केट हो, इंटरनेशनल मार्केट्स क्या करें, कुछ नहीं कह सकते हैं, है ना। बट डेटा जो बोल रहा है, ऑप्शन चेन जो बोल रही है, बहुत ही क्लियर है कि ऊपर के लेवल तक में भी बहुत ही बढ़िया तरीके से पुट राइटिंग देखने को मिल रही है। एक अठारह हज़ार दो सौ पचास तक के लेवल में बहुत ही बढ़िया एक बिल्डअप ऑप्शन चेन में बनता दिखाई दे रहा है, जिसको अठारह हज़ार दो सौ पचास तक के लेवल हमें यहाँ पे दिख भी रहे हैं, बहुत ही क्लियर है। तो यहाँ पे अठारह हज़ार दो सौ पच्चीस तक के लिए nifty निकल सकती है, बशर्ते उसको मेंटेन करना होगा सत्रह हज़ार नौ सौ छप्पन के ऊपर में, ये नहीं टूटना चाहिए। जो इंट्राडे वाले हैं स्टॉप लॉस लगाना चाहते हैं तो अठारह हज़ार चौदह का छोटा सा स्टॉप लॉस लगा सकते हैं और कैरी कर सकते हैं फर्स्ट टारगेट वन ट्वेंटी सिक्स के लिए, सेकंड टारगेट टू हंड्रेड के आसपास के लिए। चलिए देखते हैं bank nifty में क्या रुझान रहा, bank nifty कैसी चली, उसमें क्या खेल हुआ, क्या उसमें भी कोई चाल बनती दिखाई दे रही है। गाइस, nifty और bank nifty एक ही तर्ज पे रहे, जहां bank nifty का एक बेहद शानदार शेयर इंडसइंड बैंक साढ़े सात परसेंट चला। ये शेयर हमने कल ही क्लास में डिस्कस किया था। हिंडाल्को चला साढ़े चार परसेंट, भारती एयरटेल चला चार परसेंट, एच सी एल टेक चार percent, Grasim, coal India, Tata steel सब चलने वाले शेयर्स में रहे। लूजर्स में जो शेयर है वो यूपीएल रहा, बजाज फाइनेंस, खाली चार शेयर गिरे हैं guys. Out of fifty only four shares were in weak category. आप सोच सकते हैं कि ओवरऑल nifty के अंदर में, पूरे सेक्टर के अंदर में एक खरीदारी का माहौल देखा गया है। पूरे शेयर्स में बाइंग हुई है, सिर्फ और सिर्फ चार shares UPL, Bajaj Finserv, Mahindra and Mahindra, Nestle limited ने उसके अंदर एक सेलिंग देखने को मिली है। अदरवाइज बाजार में एक पॉजिटिव सेंटिमेंट ही देखने को मिला है। तो यहाँ पे ये एक अच्छा संकेत है, बहुत ही अच्छा साइन है। अगर आप सोच रहे हैं कि बाइंग करनी है, फ्रेश पोजीशंस बनानी है या पोजीशंस को होल्ड करना है, तो nifty के सत्रह हज़ार नौ सौ छप्पन के स्टॉप लॉस के साथ में आप कैरी कर सकते हैं। bank nifty को देख लेते हैं, bank nifty में क्या दिखता है। कल की क्लोजिंग देखने की कोशिश कीजिए, मैं आपको समझाता हूं कि कल की क्लोजिंग से हमें क्या अनुमान लगाया जा सकता था, हम कैसे ट्रेड करते हैं, हम और मेरे स्टूडेंट्स कैसे काम करते हैं, कैसे टीटीसी यूज करने वाले लोग मजे करते हैं। देखिए, बाजार में डरने की जरूरत नहीं है, जो डर गया घर गया। बट हाँ, अगर बाजार में कन्विक्शन है, लेवल्स हैं और उन लेवल्स के ऊपर आपकी स्ट्रेंथ है, पॉजिटिव पॉजिटिविटी, अगर आप सोच रहे हैं कि हाँ ये बाजार यहाँ से ऐसे ही चलेगा, प्रैक्टिस अगर आपने ऐसे कर लिया तो फिर आपको कोई बाजार में हरा नहीं सकता। यहाँ की क्लोजिंग थी bank nifty की उनतालीस हज़ार तीन सौ चौदह रुपये की, उनतालीस हज़ार तीन सौ चौदह रुपये की हमारी फ्राइडे की क्लोजिंग थी। तो यहाँ से हमें बाजार क्या कहता था, bank nifty क्या कहती थी, बहुत ही क्लियर था। उनतालीस हज़ार दो सौ चार के ऊपर bank nifty क्लोजिंग हुई थी। देखिए, बहुत ही लंबी चौड़ी एक रेड कैंडल, जबरदस्त विक अड़तीस हज़ार छह सौ के आसपास तक बिक गया था। क्लोजिंग हुई थी उनतालीस हज़ार तीन सौ चौदह की, मतलब कहाँ पे एक बहुत ही जबरदस्त breakout लेवल के ऊपर क्लोजिंग। तो उनतालीस हज़ार दो सौ चार के ऊपर की क्लोजिंग फ्राइडे की थी। यही हमने डिस्कशन कल क्लास के अंदर भी किया है। उनतालीस हज़ार दो सौ रुपये के ऊपर में स्टॉप लॉस रखना है bank nifty में। उनतालीस हज़ार का भाव है, सौ रुपये का स्टॉप लॉस नहीं लेंगे तो मजा नहीं आएगा। तो उनतालीस हज़ार दो सौ चार के स्टॉप लॉस के साथ हम बैठे थे, हमारा टारगेट ही उनतालीस हज़ार छह सौ, उनतालीस हज़ार आठ सौ के आसपास था। पर bank nifty ने और भी सरप्राइज किया, चालीस हज़ार के लेवल को क्रॉस करके चलेगी, चालीस हज़ार तिरासी, forty thousand eighty three closing हुई है। तो forty thousand eighty three closing हुई है हमारी। तो अब यहाँ पे हमें इसको कैसे काम करना चाहिए, देखिए forty thousand eighty three, forty thousand से ऊपर में अब आपका साइकोलॉजिकल स्टॉप लॉस हो जाना चाहिए। जी हाँ, चालीस हज़ार पे स्टॉप लॉस लगाइए, एंजॉय कीजिए, कैरी कीजिए। चालीस हज़ार के नीचे ही bank nifty वीक होगी, उससे पहले bank nifty वीक नहीं होगी। तो जो लोग कॉल परचेज करके गए हैं, पुट राइटिंग करके गए हैं या bank nifty परचेज करके गए हैं, आपका एक साइकोलॉजिकल स्ट्रॉन्ग सपोर्ट मिलेगा फोर्टी थाउजेंड के ऊपर में। यहाँ के ऊपर में चालीस हज़ार चार सौ, चालीस हज़ार छः सौ तक के भाव बनते दिखाई देते हैं। तो guys, this was my level analysis, मेरी अपनी स्टडी थी, मैं ऐसे काम करता हूँ। आप अपनी एनालिसिस करने के बाद ट्रेड लीजिए। दिए गए लेवल्स पे ट्रेड करने की कोई जिम्मेदारी नहीं है। आप मेरे लेवल्स को, एनालिसिस को सराहते हैं, आप पसंद करते हैं तो आपसे अपनी एनालिसिस शेयर करने के लिए आ जाता हूँ, अपनी ऑब्जर्वेशन आपसे शेयर करने के लिए आ जाता हूँ। Guys, once more I am reminding you, if you really want to join and you want to learn this stock market secret, ये नंबर गेम सीखना है, मेरे trend trading calculator टूल आपको लेने हैं, मेरी बेस्ट डिलीवरी सर्विस अगर आपको लेनी है तो बिकम माई स्टूडेंट, आप मेरी क्लास ज्वाइन कर सकते हैं। ट्वेंटी फोर थाउजेंड की फीस है, बहुत लंबी चौड़ी फीस नहीं, किसी भी एक दिन के एम टू लॉस से बहुत कम है। साथ में आपको एक साल का फ्री एक्सेस मिलेगा trend trading calculator का, जो पब्लिक सत्रह हज़ार सात सौ में लेती है।
बेस्ट डिलीवरी स्टॉक सर्विस वो भी सत्रह हज़ार सात सौ के, तो टोटल में थर्टी फाइव थाउजेंड की सर्विसेज प्रोडक्ट्स आपको बिल्कुल एब्सोल्युटली फ्री मिल रहे हैं। साथ में मुझसे वन टू वन इंटरेक्शन सीखने का मौका मिल रहा है। तो कोलकाता क्लास होगी हमारी तेरह चौदह नवंबर को, और उसके बाद बैंगलोर क्लास होने वाली है बीस और इक्कीस नवंबर को। लास्ट क्लास होगी नवंबर की पुणे में सत्ताईस और अट्ठाईस नवंबर को। तो if you want to join this sessions, number दिया है गया है नीचे seven eight two seven two eight six one seven four. आप कॉल करके मैसेज करके इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं, अपनी सीट्स को लॉक कर सकते हैं। Thank you so much for watching this video. Take care, bye, जय हिंद।